तो जय हिंद, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो आज हम यूपी पुलिस कांस्टेबल जो उसका री एग्जाम अभी होना बाकी है, उसी के कुछ ऐसे पॉइंट्स निकल के आए हैं, उसी के बारे में आपसे मैं बात करूंगा, ठीक है। तो देखिए, पहली बात तो अभी एक दिन पहले, एक दो दिन पहले एक नोटिस आया था, वायरल हो रहा था कि इस तारीख को, जैसे 30 जून और 29 जून को, उसमें बताया जा रहा था कि आपका री एग्जाम होना तय है, ठीक है। सरकारी जो भर्ती बोर्ड है यूपी पुलिस का, उसने जारी करके और नोटिस जारी करके उसने बताया कि ऐसा कोई भी पुष्टि नहीं हुआ है और किसी भी डेट का भी निश्चित नहीं किया गया है री एग्जाम का, ठीक है। तभी फ़िलहाल में आप इस इसके ये दिमाग से निकाल दें कि आपका ये जो नोटिस है वो ओरिजिनल है, वो तो फर्जी है, ऐसे ही निकाल दीजिए, ठीक है। लेकिन बात करते हैं कि ओरिजिनल कब तक आ सकता है, ठीक है। वो तो सब जानते हैं कि वो फर्जी था, ठीक है, फर्जी था, ठीक है। लेकिन समस्या ये है कि एक या दो महीने के बाद या एक ही महीने के बाद जो अभी जून आने वाला है, अभी मिड ये तो मान लीजिए कि मई में और दस दिन बचा है, दस दिन ख़त्म हो जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद से आता है जून, और जून के लास्ट तक पेपर कराना संभव हो सकता है, क्योंकि उसने बताया था भर्ती बोर्ड ने कि जब एग्ज़ाम उसका रद्द हुआ था तो उसने बताया था कि छः महीने के अंदर ही पेपर करा लिया जाएगा, ठीक है। चार महीने बीत चुके हैं, तो हो सकता है कि जून के लास्ट तक पेपर करा लिया जाए। ये वाला जो नोटिस था वो फर्जी था, लेकिन समस्या ये है कि हो भी सकता है कि जून के लास्ट तक पेपर करा लिया जाए, ठीक है। जून के अगर लास्ट तक नहीं होता है तो ये मान के चलिए कि आपका जुलाई में पेपर देना ही देना है, आपको जुलाई में पेपर अवश्य देना है। बात को हम नोट कर लें कि आपको जुलाई में पेपर देना है, अगर जून में पेपर नहीं दिए तो आपको जुलाई में पेपर देना ही देना है, ठीक है। लेकिन उसके बाद से एक और पॉइंट्स आता है कि ए, जुलाई में अगर पेपर दे देते हैं तो उसके बाद से आपका आंसर कितने दिन में आ सकता है, ठीक है। आंसर शीट कितने दिन में आता है, तो ऐसे जो आंसर की जो है वो हफ्ता दिन के अंदर आ जाता है आंसर की, ठीक है। लेकिन जो रिजल्ट है जिसको D V P H T जो कराते हैं तो वो लगभग एक महीना उसमें लग जाता है, तो ये बात को याद रखिएगा, ठीक है। लेकिन उसमें सबसे पहली बात ये पता चलता है कि आपको तो जो भी वो चरण होते हैं तो, तो मान लो पेपर के बाद आते हैं, ठीक है। लेकिन पेपर से पहले अभी हमको फ़िलहाल में क्या करना चाहिए, डेढ़ या दो महीना, तीन महीना, तीन महीने नहीं है आपके पास, डेढ़ या दो महीना बचा है समय, ठीक है। एक भी महीना भी कर सकते हैं, लेकिन अभी एक महीना नहीं माने क्योंकि पंद्रह जून तक पेपर कराना थोड़ा असंभव लग रहा है, तो आप डेढ़ महीना मानिए, डेढ़ से दो महीना आपके पास समय है, ठीक है, पेपर देना। अभी दो महीने में आपको करना क्या है, बहुत सारे हमने वीडियो बनाए हैं, लेकिन फिर भी एक बार और एक चीज़, नया चीज़ जोड़ करके मैं बता दे रहा हूँ आपको, ठीक है, कि दो महीने में आप इतना याद रखें कि एक महीना आपको प्रैक्टिस सेट करना है और एक महीना आपको पहले प्रैक्टिस सेट वाले एक महीने से पहले आपको एक महीने पूरे सिलेबस को रिवाइज करना है। एक बार पूरे निचोड़ को एक बार देख लेना है, जितने भी आप नोट्स बनाए हैं टोटल एक बार दोहरा लीजिए। उसके बाद से जब प्रैक्टिस सेटअप करेंगे उसमें आपका नंबर जो है इंक्रीज होना बहुत ज़्यादा शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो पहले आप क्या करें कि जो भी नोट्स बनाए हैं किसी भी सब्जेक्ट का, चारों में से किसी भी सब्जेक्ट का हो, मैथ का, रीजनिंग का, हिंदी का, चाहे जी के जी एस का, ठीक है, पहले चारों आपका जो नोट्स है उसको पहले दोहरा लीजिए, उसके बाद से प्रैक्टिस सेट करिएगा, तब जाके आपको लगेगा कि हम कुछ कर ले रहे हैं प्रैक्टिस सेट में, ठीक है। और बात करते हैं कि प्रैक्टिस सेट कितना करना है और कितने टाइम तक करना है, ठीक है। तो आपको इतना याद रखें कि एक महीना आपको प्रैक्टिस सेट में देना ही देना है। मैं एक महीना इसलिए बोल रहा हूँ कि केवल ये मत मानिए कि जो 24 घंटे होता है तो उसमें से केवल एक प्रैक्टिस सेट कर लिए, एक प्रीवियस ईयर पेपर कर लिए, उसके बाद से बाकी छोड़ दिए, तो ऐसा नहीं है, ठीक है। हमारे कहने का मतलब ये है, एक महीने का प्रैक्टिस सेट करने का मतलब ये है कि आप सुबह में एक प्रैक्टिस सेट करिए, ठीक है, दो घंटे उसके ऐसे लगते हैं, उसके बाद से आप खुद प्रैक्टिस सेट करने के बाद उसको जांचिए, उसमें देखिए आपका कितना सही हुआ है, ठीक है। लेकिन सही होने के बाद कितना गलत हुआ है उसको पहले देखिए, उसके बाद से एनालिसिस करिए, उसको फिर से हल करिए जो नहीं आया था, और बार बार इसको ध्यान दीजिए कि आप कौन से चैप्टर में, एक बार एक नोट्स पे लिखा करिए कि मतलब इस वाला प्रैक्टिस सेट में, पहले वाले प्रैक्टिस सेट में इस चैप्टर से मेरे इतने क्वेश्चंस गलती हुए थे, ठीक है, इस सिलेबस से मेरे इतने क्वेश्चन गलती हुए थे। सेम शाम को प्रीवियस ईयर पेपर करिए, सुबह प्रैक्टिस सेट, शाम को प्रीवियस ईयर, ठीक है। और उसको भी एक नोट्स बना, एक नोट्स पे कहीं नोट कर दीजिए कि इस चैप्टर को, सॉरी, इस प्रीवियस ईयर को हम किए थे, इस चैप्टर से, इस सिलेबस से ऐसा क्वेश्चंस मेरा गलती हो रहा था, ठीक है। ऐसे करके आप लगभग 10 दिन, हफ्ता या 10 दिन करेंगे तो उसके बाद से आपको पता चलेगा कि आपको कौन सा सिलेबस में कौन सा चैप्टर आपका कमजोर पड़ रहा है, तो उस पर आप ध्यान दे लेंगे। तो एक महीना, उसलिए मैं बोला हूँ कि एक महीने के अंदर उसको बना लेंगे जो बिगड़ा होगा, ठीक है। और सब कुछ सही करने के बाद आप लास्ट में जब बीसवां दिन क्रॉस करेंगे ना, तब बीसवां दिन क्रॉस करेंगे तो आपका जो नंबर है प्रैक्टिस सेट में और प्रीवियस ईयर में अच्छा खासा नंबर आने लगेगा, जब कोई, जिससे आपको ये होगा विश्वास ना कि अपने आप पे आत्मविश्वास एक जगेगा कि नहीं मेरा कटअप के अंदर मैं आ जाऊंगा और मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो फिलहाल में मैं, मुझे तो बस इसी टॉपिक पे बात करना था, फिर भी अगर कोई कोई टॉपिक बचा है तो वो कमेंट करके बता दीजिएगा और नेक्स्ट वाले वीडियो में उसको मैं इंक्लूड करके बता दूंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।